हेलो फ्रेंड्स, आज का हमारा टॉपिक है how to create Agiled contacts from Google Sheets row. तो आज के इस वीडियो में हम सीखने वाले हैं कि कैसे हम Google Sheets और Agiled के बीच में कनेक्शन बना सकते हैं कि जैसे गूगल शीट की रो में आप कोई नई लीड्स की डिटेल्स या कॉन्टैक्ट की डिटेल्स ऐड करेंगे तो ऑटोमेटिकली उन डिटेल्स का यूज करके Agiled में एक नया कॉन्टैक्ट हो जाएगा क्रिएट। जी हाँ, और ये पूरी प्रोसेस आप ऑटोमेट कर सकते हैं Pabbly Connect की मदद से Google Sheets और Agiled के बीच में कनेक्शन, एक इंटीग्रेशन बना के। इस पर आपका ट्रिगर होगा कोई नई रो ऐड होना Google Sheets में और आपका एक्शन होगा ऑटोमेटिकली सेम डिटेल्स का यूज करके कॉन्टैक्ट क्रिएट हो जाना Agiled में। तो आप कैसे बना सकते हो इस पूरे ऑटोमेशन को, कैसे कनेक्ट कर सकते हैं इन दोनों एप्लीकेशंस को, आइए देखते हैं मेरी स्क्रीन पे।
तो चलिए बनाते हैं कैसा ऑटोमेशन Google Sheets और Agiled के बीच में कि जैसे ही गूगल शीट की रो में आपको नई लीड्स की डिटेल्स एंटर करेंगे तो ऑटोमेटिकली सेम डिटेल्स का यूज़ करके Agiled में एक नया कॉन्टैक्ट हो जाएगा क्रिएट। और ये पूरी प्रोसेस हम ऑटोमेट करेंगे Pabbly Connect की मदद से Agiled और Google Sheets के बीच में कनेक्शन, एक इंटीग्रेशन बना के। चलते हैं न्यू टैब पे, आप देख सकते हैं यह है Pabbly का लैंडिंग पेज। Pabbly एक बहुत ही अमेजिंग सॉफ्टवेयर है जहाँ आप मल्टीपल एप्लीकेशंस को कनेक्ट इंटीग्रेट कर सकते हैं। अगर आप एक नए यूजर हैं तो जाइए साइन अप फॉर फ्री पे, जहां आपको हर महीने मिलेंगे फ्री टास्क ऐसे ऑटोमेशन क्रिएट करने के लिए। अगर आप एक एग्जिस्टिंग यूजर हैं तो सिंपली क्लिक करिएगा साइन इन पे। साइन इन पे क्लिक करते ही आपके सामने ओपन होंगी Pabbly की पांच मिनट एप्लीकेशंस। आज हमको यूज करना है Pabbly Connect का, तो क्लिक करेंगे हम एक्सेस नाउ पे। एक्सेस नाउ पे क्लिक करते ही अब आपके सामने ओपन होगा Pabbly Connect का डैशबोर्ड और यहाँ पे आते ही हमको यहाँ पे बनाना है एक नया वर्कफ्लो। तो जाना आपको राइट हैंड साइड पे, क्लिक करना है इस ब्लू बटन पे, क्रिएट वर्कफ्लो पे। और जैसे क्रिएट वर्कफ्लो पे आप क्लिक करेंगे आपके सामने एक डायलॉग बॉक्स अपीयर होगा जहाँ आपको इस वर्कफ्लो को एक नाम देना है। तो मान लीजिए मैं इसे नाम देता हूँ create agile contact from Google Sheets row. आप अपने रिक्वायरमेंट के हिसाब से इसे कोई और भी नाम दे सकते हैं। फिर क्लिक करना आपको क्रिएट पे। क्रिएट पे क्लिक करते ही आपके सामने ओपन होंगी ये दो इंपॉर्टेंट विंडोज, इनको हम कहते हैं ट्रिगर एंड एक्शन। बेसिकली जो पूरा ऑटोमेशन आज हम बनाने वाले हैं वो इन दोनों प्रिंसिपल्स या कॉन्सेप्ट्स पर ही बेस्ड होते हैं। इनकी डेफिनेशन की बात करें तो ट्रिगर कहता है व्हेन दिस हैपन्स, मतलब जब ऐसा हो, तो एक्शन कहता है डू दिस, मतलब ऐसा कर दो। तो आज का हमारा ऑब्जेक्टिव क्या है? आज का हमारा ऑब्जेक्टिव ये है कि जब भी गूगल शीट में मैं कोई नई लीड्स की डिटेल्स एंटर करता हूं तो मैं चाहता हूं कि सेम डिटेल्स का यूज करके ऑटोमेटिकली Agiled में एक नया कॉन्टैक्ट हो जाए क्रिएट। तो जाएंगे हम Pabbly Connect पे, चूज करेंगे अपने ट्रिगर एप्लीकेशन जो कि है Google Sheets. यहाँ से मैं चूज करूंगा अपनी ट्रिगर एप्लीकेशन और हमारी एक्शन एप्लीकेशन होगी Agiled। तो यहाँ से मैं चूज करूंगा अपनी एक्शन एप्लीकेशन Agiled। अब गूगल शीट में क्या हो रहा है, गूगल शीट में नई रो ऐड हो रही है तो हमारा ट्रिगर इवेंट होगा न्यू और अपडेटेड स्प्रेडशीट रो। मतलब गूगल शीट में जैसे कोई नई रो ऐड होती है हम चाहते हैं हमारा वर्कफ्लो ट्रिगर हो जाए और Agiled में क्या हो, एक नया कॉन्टैक्ट हो जाए क्रिएट। तो हमारा एक्शन इवेंट होगा Create Contact. अब सबसे पहले हम जो गूगल शीट पर काम कर रहे हैं जिसमें हम सारी लीड्स की डिटेल्स एंटर कर रहे हैं, उस गूगल शीट को हम कनेक्ट करेंगे Pabbly Connect से। मतलब उस गूगल शीट का पूरा डेटा हम लेके आएंगे Pabbly Connect के पास और ये करने के लिए हमारी मदद करेगा वेबहुक यूआरएल।
वेबहुक यूआरएल का काम होता है दो एप्लीकेशंस के बीच में कनेक्शन बिल्ड करना, ये एज अ ब्रिज की तरह करता है एक्ट। तो गूगल शीट की रो का जो भी डेटा है वो Pabbly Connect के पास कैप्चर होगा इस यूआरएल की हेल्प से। तो ये यूआरएल आपको यहाँ से करना है कॉपी, इसके बाद आपको फॉलो करने हैं ये सारे इंस्ट्रक्शंस जो आपको यहाँ पे दिए हुए हैं। तो वेबहुक यूआरएल कॉपी करने के बाद आपको जाना है अपनी गूगल शीट पे, और देखिए ये है मेरी गूगल शीट जिसको मैंने नाम दिया लीड्स डेटा का। यहाँ पे मैंने कुछ कॉलम्स बनाए जैसे लीड का first name, last name, email, contact number. अब देखिए इस गूगल शीट को हम कनेक्ट करेंगे Pabbly Connect से। तो जाना आपको एक्सटेंशंस पे, फिर जाना है एडॉन्स पे, क्लिक करना है गेट एडॉन्स पे। इसके बाद आपके सामने ओपन होगा गूगल वर्कस्पेस मार्केट प्लेस। इसके सर्च बार में आपको सर्च करना है Pabbly Connect वेबहुक्स। अब देखिए Pabbly Connect वेबहुक्स मेरे सिस्टम में ऑलरेडी इंस्टॉल्ड है। अगर आपके सिस्टम में ये इंस्टॉल नहीं है तो आप उसको इंस्टॉल करें, तभी आपकी गूगल शीट कनेक्ट हो पाएगी Pabbly Connect से। इंस्टॉल करने के बाद आपको ये विंडो करनी है बंद, वापस जाना एक्सटेंशंस पे, Pabbly Connect वेबहुक्स आपको बॉटम पे होने लगेगा शो। अगर आपको शो नहीं हो रहा है इंस्टॉल करने के बाद तो आपको गूगल शीट करनी है रिफ्रेश। रिफ्रेश करने के बाद आपको ये ऑप्शन यहाँ पे दिखने लग जाएगा। इसके इनिशियल सेटअप पे आपको करना है क्लिक। इसके बाद आपके सामने ओपन होगी ये विंडो। इस विंडो में ये हमसे पूछेगा webhook URL and trigger column. तो जैसे कि आपको याद होगा Pabbly Connect पे एक यूआरएल हमको मिला था, ये सेम यूआरएल कॉपी करके आपको पेस्ट करना है इस फील्ड में। इसी यूआरएल की मदद से जो भी डेटा इस गूगल शीट की फर्स्ट रो का वो Pabbly Connect अपने पास करेगा कैप्चर। इसके बाद आता है ट्रिगर कॉलम। तो देखिए ट्रिगर कॉलम होगा हमारी स्प्रेडशीट का लास्ट अपडेटेड कॉलम। तो आप देख सकते हैं कॉलम डी के बाद कोई भी कॉलम में मैंने कोई डेटा एंटर नहीं किया है, तो जो हमारा ट्रिगर कॉलम होगा वो होगा कॉलम डी। अब देखिए जैसे मैं सेंड टेस्ट पे क्लिक करूंगा ऑटोमेटिकली इस गूगल शीट की फर्स्ट रो का डेटा Pabbly Connect अपने पास कर लेगा कैप्चर। देखिए यहाँ पे क्या लिखा है, टेस्ट डेटा सेंड सक्सेसफुली। इसके बाद आपको क्लिक करना है सबमिट पे, इसको करना है बंद। फिर आपको एक स्टेप और करनी है, आपको वापस जाना है एक्सटेंशंस पे, Pabbly Connect वेबहुक्स पे, और सेंड ऑन इवेंट का ऑप्शन आपको जरूर टिक करना है। सेंड ऑन इवेंट का ऑप्शन इसलिए जरूरी होता है क्योंकि जब भी आप इस गूगल शीट की रो में कोई नई डिटेल्स एंटर करेंगे, कोई नई रो ऐड करेंगे, तो ऑटोमेटिकली वो डिटेल्स Pabbly Connect अपने पास कर लेगा कैप्चर सेंड ऑन इवेंट की ऑप्शन की हेल्प से। अगर आप उसको टिक नहीं करते हैं तो आपका वर्कफ्लो ट्रिगर नहीं होगा, इसलिए ये स्टेप बहुत ज़्यादा जरूरी है। अब चलते हैं Pabbly Connect पे और देखिए यहाँ पे हमको एपीआई रिस्पॉन्स हो चुका है रिसीव। ये था हमारी स्प्रेडशीट का नेम, ये था लीड का नेम रिकी मार्टिन, ये थी उनकी मेल आईडी और ये था उनका कॉन्टैक्ट नंबर। अब सेम डिटेल्स का यूज करके हमको एक नया कॉन्टैक्ट क्रिएट करना है एजाइल्ड में। तो अब एजाइल्ड का अकाउंट मैं कनेक्ट करूंगा Pabbly Connect से। तो क्लिक करना आपको कनेक्ट पे, जाना है ऐड न्यू कनेक्शन पे, और ये हमसे पूछ रहा है एपीआई की। देखिए एपीआई की आपको कहाँ से मिलेगी, यहाँ पे आपको सारे इंस्ट्रक्शंस दिए हुए हैं, मैं आपको डायरेक्टली बताता हूँ। जाना आपको एजाइल्ड के अकाउंट पे, क्लिक करना है सेटिंग्स पे। सेटिंग्स पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे एक ऑप्शन दिख रहा होगा एपीआई सेटिंग्स का, आपको जाना है एपीआई सेटिंग्स पे।
एपीआई सेटिंग्स पर आप जैसे क्लिक करेंगे आपके सामने एपीआई की यहाँ पे आपको दिख रही होगी। ये एपीआई की मैं यहाँ से करूंगा कॉपी, जाऊंगा Pabbly Connect पे, यहाँ पे कर दूंगा इसको पेस्ट। पेस्ट करने के बाद जैसे मैं सेव पे क्लिक करूंगा Agiled का अकाउंट कनेक्ट हो जाएगा Pabbly Connect से। और देखिए हमारा अकाउंट यहाँ पे हो चुका है कनेक्ट। अब सेम डिटेल्स का यूज करके मेरे को एक नया कॉन्टैक्ट क्रिएट करना है Agiled में, मतलब जो डिटेल्स मेरे को मिली थी गूगल शीट से इसी का यूज मेरे को यहाँ पे करना है। तो इसके लिए मैं यूज करूंगा मैपिंग का। अब आप सोच रहे होंगे कि मैपिंग का मतलब क्या होता है। मैपिंग का मतलब ये होता है कि जो रिस्पॉन्स हमको मिला है ट्रिगर एप्लीकेशन से, इसी का यूज हम यहाँ पे कर लेंगे, वो भी विदाउट मैनुअली टाइप करके। तो देखिए मैपिंग कैसे की जाती है। जैसे मैं इस ब्लैंक फील्ड पे क्लिक करूंगा तो Google Sheets जो कि हमारी ट्रिगर एप्लीकेशन थी वो आपको यहाँ पे दिख रही होगी। इसके ड्रॉप डाउन पे मैं करूंगा क्लिक और यहाँ से मैप कर दूंगा फर्स्ट नेम लीड का। फर्स्ट नेम था रिकी, फिर आता है लीड का लास्ट नेम, तो लास्ट नेम भी हम यहाँ से कर देंगे मैप। लास्ट नेम था मार्टिन, देन लीड की मेल आईडी, तो वापस मैं क्लिक करूंगा इस ब्लैंक फील्ड पे। Google Sheets आपको यहाँ पे दिख रहा होगा, इसके ड्रॉप डाउन पे करेंगे क्लिक और यहाँ से मैप कर देंगे ईमेल आईडी लीड की। फिर आता है कॉन्टैक्ट नंबर लीड का, तो वापस मैं क्लिक करूंगा इस ब्लैंक फील्ड पे, जाऊंगा Google Sheets पे और यहाँ से मैप कर दूंगा लीड का कॉन्टैक्ट नंबर। इसके बाद आगे आपको लगाना है कंट्री कोड, तो यहाँ पे मैंने लगा दिया कंट्री कोड के साथ कॉन्टैक्ट नंबर। फिर आता है job title, Skype ID, note, last contact date, tags, address, city, state. अगर आप ये सारी फील्ड्स फिल करना चाहते हैं तो आप कर सकते हैं। फिर आती है एक रिक्वायर्ड फील्ड जिसका नाम है रोल। तो आप क्या रोल देना चाहते हैं जो कॉन्टैक्ट आप क्रिएट कर रहे हैं, क्लाइंट, प्रोस्पेक्ट या लीड। मान लीजिए मैं इसको रोल देता हूं लीड का, तो देखिए सारी डिटेल्स मैंने यहाँ पे कर दी है फिल, जो मैंडेटरी फील्ड्स नहीं है मैंने उनको छोड़ दिया ब्लैंक। आप चाहें तो ये सारी फील्ड्स भी आप फिल कर सकते हैं। पर आपके मन में एक सवाल जरूर आ रहा होगा कि मैपिंग का मतलब क्या होता है और इसका यूज मैंने यहाँ पे क्यों किया। तो देखिए मैपिंग एक बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट प्रोसेस होती है, क्योंकि जब भी हमारा वर्कफ्लो रन करेगा तो जो भी डेटा मैंने यहाँ पे मैप किया है यह ऑटोमेटिकली न्यू डेटा से हो जाएगा चेंज। जैसे ही गूगल शीट की रो में मैं कोई नई लीड्स की डिटेल्स एंटर करूंगा तो ऑटोमेटिकली जो डेटा है यहाँ पे आके हो जाएगा अपडेट, हमारा वर्कफ्लो होगा ट्रिगर और Agiled में एक नया कॉन्टैक्ट हो जाएगा क्रिएट। इसलिए मैपिंग होती है बहुत ज़्यादा ज़रूरी प्रोसेस। अब स्क्रॉल डाउन करते हैं हम नीचे, क्लिक करते हैं save and send test request की बटन पे, तो आप देखेंगे Agiled में ऑटोमेटिकली एक नया कॉन्टैक्ट हो जाएगा क्रिएट। और देखिए यहाँ पे हमको एपीआई रिस्पॉन्स हो चुका है रिसीव, जो कि एक पॉजिटिव एपीआई रिस्पॉन्स है। तो डायरेक्टली चलते हैं Agiled के अकाउंट पे, क्लिक करते हैं सीआरएम पे और चलते हैं कॉन्टैक्ट्स पे। और देखिए रिकी मार्टिन के नाम से एक नया कॉन्टैक्ट यहाँ पे हो चुका है क्रिएट। ईमेल है demo four five two at the rate Pebblitudes dot com और रोल है लीड का। जैसे मैं इस कॉन्टैक्ट को ओपन करूंगा तो और भी डिटेल्स आपको यहाँ पे मिल जाएंगी, जैसे लीड का कॉन्टैक्ट नंबर, उनका mail ID and role and सारी डिटेल्स जो हमने फिल करी थी Pabbly Connect पे वो सब आपको यहाँ पे दिखने लग जाएंगी। देखिए सारी डिटेल्स आपके सामने आ चुकी हैं, कॉन्टैक्ट नंबर, ईमेल, अगर आप एड्रेस, सिटी ये सारी फील्ड्स फिल करते हैं तो वो भी आपको यहाँ पे दिखने लग जाती। इसका मतलब जो ऑटोमेशन हमने बनाया है Pabbly Connect पे इन दोनों एप्लीकेशंस के बीच में वो सक्सेसफुली वर्क कर रहा है। सिंपली दो स्टेप में हमने पूरा ऑटोमेशन कर दिया सेटअप जो वर्क करेगा इंस्टेंटली। जैसे आप गूगल शीट की रो में कोई नई लीड्स की डिटेल्स एंटर करेंगे, Agiled में एक नया कॉन्टैक्ट हो जाएगा क्रिएट। तो आइए चेक करते हैं इस ऑटोमेशन को हम रियल टाइम में। वापस चलते हैं हमारी गूगल शीट पे और ये सारी फील्ड्स मैं करता हूँ फिल। तो देखिए सारी फील्ड्स मैंने यहाँ पे कर दिए फिल। अब जैसे मैं ट्रिगर कॉलम पे क्लिक करूंगा ये डेटा यहाँ पे सेव होगा ऑटोमेटिकली Agiled में एक नया कॉन्टैक्ट हो जाएगा क्रिएट केन टेलर के नाम से ही। एक नई लीड्स की डिटेल्स मैंने एंटर करी है इस गूगल शीट में। अब चलते हैं हम डायरेक्टली Agiled के अकाउंट पे, क्लिक करते हैं वापस कॉन्टैक्ट्स पे और देखिए आप अपनी स्क्रीन पे देख सकते हैं केन टेलर के नाम से इंस्टेंटली यहाँ पे एक नया कॉन्टैक्ट हो चुका है क्रिएट। ये थी उनकी मेल आईडी, रोल था लीड का। इसका मतलब जो ऑटोमेशन हमने सेटअप किया है वो सही से काम कर रहा है। अगर आप इस वर्कफ्लो का यूज़ करना चाहते हैं तो उसका लिंक अपने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, जहां आप इसे बड़ी आसानी से कर सकते हैं इस्तेमाल।
सिर्फ यही नहीं, आप और भी एप्लीकेशन के इंटीग्रेशन Pabbly Connect की मदद से बना सकते हैं। इसके लिए आप हमें ईमेल कर सकते हैं support at the rate Pabbly dot com पर। अगर आपको कोई क्वेरीज है, आपके कोई डाउट्स है तो आप जा सकते हैं forum dot Pabbly dot com पर। अगर आपको प्राइसिंग रिलेटेड कोई इशू है तो आप जा सकते हैं इस लिंक पर। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.